Hi Everyone, कल हमने Rate of Reaction किया था और आज हम दिखने वाले Types of Rate of Reaction तो तीन तरह के Rate of Reaction को तीन तरह से Express किया जाता है Number 1 है Average Rate, Number 2 Instantaneous Rate, Number 3 Initial Rate Initial Rate जो है यह आपके Slaves में नहीं है, यह दो Rate जो है यह आपके Slaves में दिये गए है तो One by One करके हम इनको बहले समझते हैं Average Rate क्या होता है, देखो, आपको बता है Average Rate, जिसे अभी तक हम जो Rate को Express करते आए हैं जिसे Del, जो A, B, C, जो भी हमने यहाँ पर C लिया, तो यहाँ पर जिसे हमने Del, C लिया, अपन Del, T, इसी को Average Rate बोलते हैं Change in molar concentration of any reactant or product with respect to temperature, तो इसी को बोलते हैं Average Rate जिसे आपको बता है, reactant decrease होते हैं या consume होते हैं और product जो होते हैं वो increase करते हैं या form होते हैं तो सबसे पहले हम reactant के लिए एक graph plot करेंगे और फिर हम average rate देखेंगे, ठीक है, देखो सबसे पहले हमने graph कैसे plot किया, मैं अलग से यहाँ लेती हूँ, यह concentration versus time अब आपको पता है, initial में जो reactant की concentration काफी खासी होती है और दीरे दीरे वो कम होने लगती है, है ना, दीरे दीरे decrease होने लगती है, तो यह जो मतलब downward आ रही है, तो मतलब decrease हो रही है, अब आपको बोला गया, कि आप एक T1 time पर concentration देखो कितनी है, तो आपने क्या किया, यहाँ से एक line draw करी, है ना, तो यहाँ यह T1, माल लो, अगर यह T0 है, तो यहाँ पर T1 हो जाएगा, है ना, एक मिनाट, मुझे दुबारा से draw करन दे, अगर यह T0 है, तो यहाँ T1 होगा, यहाँ T2 होगा, ऐसे, तो यहाँ T1 पर, और T1 पर concentration भी कितनी होगी हमारे पास, C1, क्यूंकि इस तरफ हमने concentration लिए है, ठीक है, और उसके बाद, T2 पर आपको बुला गया, कि देखे, concentration कितनी है, तो T2 कहीं यहाँ आएगा, तो इ line है, यह उपर तक जा रही है, तो यहाँ पर यह जादा आ रहा है, तो यहाँ जो C1 है, वो greater than है, C2 के, ठीक है, क्यूंकि अभी यहाँ पर reactant T1 time पर जादा था, T2 time पर reactant कम होगा है, तो इसलिए यहाँ पर लिखा, यह C2 जो है, जो less than है, C1, यह C1 greater than C2, ठीक है, अभी इस वाले graph को explain किया, अब यहाँ पर आपको पता है, rate कभी भी minus में नहीं जाता, rate को कभी minus में नहीं लिखते, तो हमने यहाँ पर minus क्यों लिखा, क्योंकि यह decrease हो रहा है, reactant है, तो minus delta C upon delta T, ठीक है, किसके बराबर हो जाएगा, delta C, तो यह दो values है हमारे पास, है ना, C1 और C तो change in temperature और change in concentration की भी दो value है, तो delta C किसके बराबर है, C2 minus C1, मतलब final में से initial को minus किया, और delta Tb, T2 minus T1, ठीक है, तो यह हमारे पास निकल के आए, reactant के लिए, चलो, product के लिए देखते है, तो product क्या है, वो increase कर रहा है, rate, तो यह जैसे मैं यहाँ पर, let me draw this graph right here, यहाँ पर product कम बन दे जाएंगे, finally फिर product बन जाएंगे, और एक time पर reaction भी रुख जाएगी, क्योंकि वहाँ पर, जो reactant product होंगे, almost बन चुके होंगे, and reaction will be about to finish, खत्म होने वाली होगी reaction, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने आपको बुले, T1 पर, T1 पर यहाँ पर, यहाँ पर और यह C2 हो गया, तो यहाँ पर C2 greater than C1 हो गया, ठीक है, तो यही हो गया हमारे पास average rate, average rate, average rate, average rate अपने दिमाग में इतनी सी बात बिठा दो, देखो, इतनी लंबी थीरी, इतनी चीज़ा रटने से अच्छा है, कि थोड़ा सो concept अपने दिमाग में बिठा ले, जब del, C by del T से rate को represent करें, that is average rate, अब आपको क्या भूला गया, मैंने बोल दिया, कि बच्छा, यहाँ पर मुझे time, यहाँ की concentration, यहाँ की concentration, मतलब इस point में, slope के, यह slope होती है, तो slope के इस point में मुझे बताएं, कि यहाँ पर कितनी concentration है, आप तो confused हो जाएंगे, कि यहाँ पर कोई time दिया यहाँ पर time zero है, तो क्या ही concentration होगी, तो जो इस slope पे जो point है, वो ही इसकी concentration होगी, और इसको represent क्या से किया जाता है, अब यहाँ पर delta की जगा, small d लगाया जाता है, dc by dt, जब जो change in temperature होगा, वो tend to zero, मतलब zero, वो zero होगा, तो उसको बोला जाएगा, instantaneous rate, तो यहाँ पर time zero है, तो यहोब आपको समझ आगी होगी, मतलब देखो, जो average rate होता न, वो finite, मतलब time के लिए, finite, time के लिए होता है, finite, finite, मतलब कुछ value होगी time की, जिसे t1 है, t2 है, और जो instantaneous time होता है न, यह जब time zero होगा, ठीक है, जो time है, the change in time, time, the change in time है, that will be 10 to 0, ठीक है, 10 to 0, यह है T E N D, 10 मत समझेगा, ठीक है, अब चले, एक rate हो रहागया है, हमारे पास, कौन से वाला, initial, initial आपके syllabus में नहीं, देखो जब reaction start ही नहीं, जैसे bike racer जो होते हैं, जब देखा होगा, आपने bike start करते हैं, तो race देते रहते हैं, है न, लेकिन brake पर पहुंग रखा होता है, जैसे ही brake चोड़ेंगे, तो गारी चलेगी, तो जब brake, जब तक brake पहुंग रखा हुआ, अब छोड़ी नहीं उनने, तब वो हो गया initial rate, ठीक है, तो initial rate कितर गया, एक मिनाट, ये वाला, तो initial rate, जब reaction शेरो ही ने, initial rate, t is equal to 0, dc by dt, t कितना होगा, 0, ये है initial rate, ठीक है, चले, ये तो समझाना था आपको, अब आप notes, जैसे prepare करेंगे, तो लेखेंगे, क्या वो भी सोचो को है, मैं हमने क्या कर दिया, देखिया, यहां पर पूरा explain किया हूँ, instantaneous rate, average rate, है न, तो यहां पर सब बताया हुआ है, कि क्या होता है, instantaneous rate, average rate, है न, तो अब यहां बर मैं आपको instantaneous, में ये देखो, किसी एक point पे, तो ये देखो, dc की जगा, यहां पर dx ले ले लिया, बाकि पुरा का पुरा same है, तो यह आई होप, इसमें कोई दिक्कत ने होगी, आपको समझ रहे हैं, उसके बाद, calculation करी हुई है, तो calculation में भी instantaneous rate, dx by dt, यहां पर क्या कर दिया, उन्होंने ये जो graph में ने plot किया था, है न, ये किस के लिए, reactant के लिए है, देखो, reactant के लिए ह और ये जो इसको बोला जाता है, slope, अब यहां पर देखो, यहां पर उन्होंने क्या कर दिया, dx by dt की जगा, यहां पर यहां इसको 0 दे दिया, और यहां पर यह जो time t पे काट रहा था, इसको ऐसे एक slope खीच ली, तेक है, ऐसे, sorry, ये वाली, कितर की, ये वाली, तेक है, और यहां पर भी, इसको देदिया, अब, dx कितना है हमारे पास, dx कितना है, हमारे पास, o a, और a, यह हमारे पास, dx और dt कितना है, हमारे पास, dt होगा, o b, तेक है, o x और o b, यह क्या होगया, perpendicular और यह बेस, perpendicular और base किसके बराबर होरता है, 10 theta के, तो यही लिखा हूँए, 10 theta, तो बागी पुरा सेम कुछ भी नहीं है एवरेज रेट देखो जैसे मैंने करवाया अभी आपको चैंज इन कंसंट्रेशन रियक्टेंड या प्रोडेक्ट बिट्विन एन इंट्र वेल अफ टाइम या फर फाइनाइट ताइम पर है ना वही चीज हो गई तो दी एस बाइटी तो वाजिकले इतना है थेंक य।